नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ आज क्या हुआ कि Amit_Shah गए थे arunachal_pradesh और वहां पे उन्होंने एक स्कीम लॉन्च की। इसके तहत पाँच सौ पचासी बिलियन डॉलर सेंट्रल गवर्नमेंट देगी डेवलपमेंट के लिए जो नज़दीक हैं चाइनीज़ बॉर्डर के उन एरियाज में। खासकर ये चार स्टेट में टोटल पैसा स्पेंड किया जाएगा जो जो China से सटे हुए हैं, और उसी विलेज में स्पेंड किया जाएगा जो चाइनीज़ बॉर्डर के आसपास में है। ये इसलिए इंडियन गवर्नमेंट कर रही है क्योंकि इंडिया चाहता है कि जो लोग वहाँ पे फैसिलिटी नहीं थी इस वजह से माइग्रेट करके अंदर आ गए थे वो फिर वहाँ जाकर बसें, और अल्टीमेटली जो हमारी सिविलियन है वो अगर वहाँ पे रहेगी तो आर्मी को मोटिवेशन मिलेगा। होता क्या है कि जब कभी भी वॉर होता है तो सिविलियन ही मेन मोटिवेशन का केंद्र बनती है, क्योंकि आर्मी वालों का उनसे जुड़ाव हो जाता है। तो जब कभी वॉर होती है तो गांव वाले बहुत सपोर्ट में आ जाते हैं, क्योंकि दिल्ली में बैठा आदमी क्या कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा बातें कर सकता है, लेकिन जो प्रेजेंट टाइम पे वहाँ मौजूद होता है वो प्रॉपर सपोर्ट के रूप में आता है। जो उनके घर होते हैं वो बंकर्स के लिए यूज कर लिए जाते हैं और एक तरह से इमोशनल अटैचमेंट होता है, तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाती है आर्मी को। इस वजह से भारत सरकार चाह रही है कि रिवर्स माइग्रेशन हो जाए, जहां से वो लोग वापस चले आए थे फिर से वहां जाके बस जाएं। इसलिए अड़तालीस सौ करोड़ रुपए स्पेंड किए जाएंगे ऑल ओवर चार स्टेट में जो नज़दीक में पड़ता है गाँव चाइनीज़ बॉर्डर के वहाँ पे। लेकिन इसमें क्या हुआ है कि China ने बयान दिया है कि ये बिल्कुल गलत है, Amit_Shah को इस तरह से विजिट नहीं करना चाहिए, ये चाइनीज टेरिटरी के सोवरेनिटी का उल्लंघन है। इस न्यूज़ को राउटर्स ने लिखा है कि India's powerful home minister on Monday visit a Himalayan frontier state that China's claims as part of the strategy to launch a forty eight billion rupee five hundred eighty five million dollar to development scheme. इसके बाद में क्या हुआ, Amit_Shah ने वहाँ पे बयान भी दिया है कि आज के डेट में हम इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि कोई भी हमारे देश का एक इंची ज़मीन भी कब्जा नहीं सकता है। वो दिन चले गए जब इस तरह से कोई भी अग्रेशन हमारे टूवर्ड्स कर सकता था। हमारे पास इतनी मजबूत सेना है कि हम स्ट्रॉन्ग जवाब दे सकते हैं किसी को। हालांकि उन्होंने China का नाम नहीं लिया, इस पे China ने ऑब्जेक्शन लिया और फॉर्मली अपोज किया है और कहा है कि जो Amit_Shah ने विजिट किया था arunachal_pradesh को, ये हमारे ईस्टर्न स्टेट एंड सोवरेनिटी का वायलेशन है, इसलिए ये हम बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि कोई इंडियन मिनिस्टर विजिट करे arunachal_pradesh को। arunachal_pradesh को China बोलता है जंगनन या फिर साउथ तिब्बत बोलता है और कहता है ये तिब्बत का पार्ट है। अभी हाल ही में China ने ग्यारह प्लेसों के नाम चेंज कर दिए थे arunachal_pradesh में। ये तीसरी बार था जब China ने ऐसा किया था, जिसमें पांच माउंटेन्स के भी नाम इन्होंने चेंज किए थे। इसके बाद में इंडियन गवर्नमेंट ने क्लियरली बोल दिया कि ये पहली बार नहीं, हर बार इनका है, इससे हमें बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता है। हमारा arunachal_pradesh है, इंडिया का इंटरनल पार्ट है और हमेशा रहेगा। इसमें China कितना भी नाम चेंज कर ले उससे कुछ नहीं होता है, नाम चेंज करने से ज्योग्राफी थोड़ी ना चेंज हो जाएगी। इसके अलावा यूएस ने खुलकर सपोर्ट किया था इंडिया का और कहा था कि ये जो China कर रहा है ये अग्रेशन है, ये बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। arunachal_pradesh इंडिया का इंटरनल पार्ट है और रहेगा। और वैसे भी यूएसए में प्रस्ताव टेबल किया हुआ है दोनों रिपब्लिकन और डेमोक्रेट के नेताओं ने कि इन द फ्यूचर इसको पास किया जाएगा। अभी ये सेनेट ऑफ फॉरेन कम्युनिटी के टेबल पे है, इन द फ्यूचर इसको वोटिंग करा के पास कर दिया जाएगा। इसके अलावा Amit_Shah ने क्लियरली मैसेज दिया है China को कि कोई भी किसी भी प्रकार का एग्रेशन इंडिया के बॉर्डर पे करता है तो उसको बहुत ही स्ट्रॉन्ग जवाब दिया जाएगा। और उसके बाद में China का रिएक्शन ये आया है कि Amit_Shah को विजिट ही नहीं करना चाहिए था arunachal_pradesh, वो तो हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का हनन है और ये हम बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम अपोज करते हैं इसको। इंडिया और China का 3800 किलोमीटर का बॉर्डर है। जब से 2014 में मोदी गवर्नमेंट आई है तब से मिलियन ऑफ डॉलर्स खर्च किए गए हैं मिलिट्री को बूस्ट करने के लिए, सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डअप करने के लिए, ताकि जो चाइनीज़ बॉर्डर से जुड़े हुए कुछ गांव हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा रहे, फैसिलिटी अच्छा रहे। ये जो पैसा आज लॉन्च किया गया है इससे इन द फ्यूचर हॉस्पिटल बनाए जाएंगे, बैंक बनाए जाएंगे और फिजिकल और डिजिटल कनेक्टिविटी बनाई जाएगी। जो arunachal_pradesh का अंजो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे किबताओ नाम का एक विलेज है, ये वही विलेज है जो उन्नीस सौ बासठ में चाइनीज़ आर्मी ने कब्जा कर लिया था। बाद में बातचीत करके जब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल निर्धारित की गई तो इंडिया को वापस मिल गया। तो वहीं पे इन्होंने ये बात बोली है कि इन द फ्यूचर कोई भी अगर एक भी इंच इंडिया की ज़मीन हड़पने की कोशिश करेगा तो उसको बहुत करारा जवाब दिया जाएगा। और इसके अलावा ये भी है कि पिछले दस सालों में ये जो vibrant village programme चल रहा है इसके तहत बहुत सारे लोग जो हैं वापस से रीमाइग्रेट करके और उन विलेज में जा रहे हैं जो खाली करके अंदर की तरफ आ गए थे इंडिया में, क्योंकि बहुत ज़्यादा फैसिलिटी इंडियन गवर्नमेंट प्रोवाइड करवा रही है। खासतौर से ये विदेशी मीडिया का आर्टिकल है और ये भी ये मान रहे हैं कि 2014 के बाद में इंडियन गवर्नमेंट ने इस पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है। हालांकि arunachal_pradesh इंटीग्रल पार्ट है इंडिया का, उस पर जब कोई इंडियन मिनिस्टर जाता है तो China कमेंट करता है, लेकिन ताइवान पे आए दिन एग्रेशन कर रहा है China, लेकिन इंडिया की तरफ से कोई स्ट्रॉन्ग मैसेज नहीं जा रहा है, ना कोई कड़ी प्रतिक्रिया ही इंडिया की तरफ से जा रही है। क्या आपको लगता है कि इस पर ये जयशंकर साहब को कुछ कहने की ज़रूरत है? इन द फ्यूचर अगर ताइवान के आसपास में ये मिलिट्री ड्रिल करते हैं तो इंडिया लिटरली अपोज कर सकता है कि इस तरह से आप किसी सोवरेन कंट्री के खिलाफ या सेल्फ रूल डेमोक्रेसी के खिलाफ इस तरह से अतिक्रमण नहीं कर सकते हो। लिखना अपनी राय कमेंट बॉक्स में। बाकी ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।